सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे RG support boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग अपना जो है कि एटीएम कार्ड यानी डेबिट कार्ड जो होता है उसका अगर आप डिटेल कहीं पर भी डाल रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पर आपसे यहाँ पर कुछ इस तरीके से आ रहा होगा वैलिड अप टू का अप टू करके। तो यहाँ पर आपको डबल एम और डबल वाई का एक ऑप्शन मिलता है जिसमें कि आपको लिखना होगा। तो इसमें आप कौन से नंबर जो आप यहाँ पर लिखोगे, ठीक है, जो वैलिड अप टू है ये क्या है और इसके अंदर आप क्या लिख सकते हो। तो सबसे पहले आपको करना है कि अपना एटीएम उठाना है और आप जैसे आप अपना एटीएम उठाओगे तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है वैलिड अप टू, ठीक है, और यहाँ पे लिखा हुआ है वैलिड फ्रॉम, तो यानी कि ये इस समय जो है कि कार्ड आपका बनाया गया था और ये जो एक्सपायर जब होगा वो आपको यहाँ पर इसका जो है कि आपको मंथ और ईयर यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है, यानी कि अप्रैल में 2019 में ये कार्ड जो एक्सपायर हो गया है, ठीक है। तो यही चीज़ आपको यहाँ पर लिखना होता है। जैसे कि आप देखते हो यहाँ पर डबल एम डबल वाई है, तो इसमें आपको करना है क्या, सबसे पहले यहाँ पर मंथ लिखना है डबल एम वाले में और यहाँ पर आपको ईयर लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि अभी हमारा ये वाला जो कार्ड है आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर जैसे कि अप्रैल में होगा ये और 2019 में एक्सपायर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पे सबसे पहले आपको जीरो लिखना है, फिर चार लिख देना है और फिर आपको यहाँ पर उन्नीस लिख देना है। इस तरीके से जो है कि आपको यहाँ पर लिख देना है। और यहाँ पर एग्जांपल में इन लोगों ने समझा भी रखा है कि आपको आ, मतलब कुछ इस तरीके से यहाँ पे लिखना होगा, ठीक है, वैलिड अप टू में। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर कुल मिलाकर के यही है कि आपको अपने कार्ड का जो एक्सपायरी मंथ और ईयर है वो आपको यहाँ पर लिखना होगा। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ comment करके जरूर बताना। और फ्रेंड्स, अगर इसके अलावा अगर आपको कोई और क्वेश्चन अगर आप कुछ और मेरे से पूछना चाहते हो तो comment करके पूछ सकते हो।